जैश्य किष्णा, जैश्य गणेश, गणेश चेतुर्थी की आप सभी को हार्दिक हार्दिक शुपकाम नाएं आज हमारे यहाँ पर गणेश जी की इस थापना की जा रही है देखिए उन्हें गणेश जी के लिए त्यारी की है हमारे यहां पर प्रतिवर्ष इसी तरह गड़ेश जी की स्थापना की जाती है हमने सारी जामक्री तैयारी कर ली है पूजा की भी समक्री यहां पर रखी है बगवान जी के लिए जाकी भी सजा ली है और यह पूजा की फूरी ठाली किस तरीके से हमारे यहाँ पर पूजा की जाती है भवी मैं आपको अभी बताऊंगी मेरे पती देव जी बच्पन से ही जाकी सजाते हैं अगर वोटो हुआ आपके साथ जरू शेर करूंगी हमने गणेश जी हाथ से ही बनाये हैं चलिए अब हम गणेश जी की स्थापना करते हैं लेकिन उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिलकुन ना पूले चलिए अब हम गणेजी की स्थापना करते हैं सब प्रथम हम भूर्मी पुजन से शुड़ू करेंगे जहाँ पर गणेजी की स्थापना करते हैं वहाँ पर पहले शुद्ध किया जाता है उसके बाद पूजा करते हैं उस इस्थान की जल से कमकू चावल हल्दी अभिर गुलाल से हम उजा करेंगे थोड़ से फूल चड़ाएंगे उसके बाद हम गणेज जी की इस्थापना करते हैं बक्रतुंड महाकाय सूर्य कोटी समाप्रभ निर्विग्नम कुर्मेदेव सर्वकार्येशु सर्वदा गुरूर रम्हा गुरूर विश्णू गुरूर देवु महेश्वरार गुरूर साक्षाद परम ब्रम्हा कस्मय श्री गुरुवे नम्हा ये देखिए हमारे गणपती पप्पा ये गणेजरी हमने घर पर ही बनाए हैं सबसे पहले दीप्रजवलित करेंगे उसके बाद हम पूजा शुरू करते हैं चार मुखी दीपक चलाते हैं गणेज जी कलश की स्थापना करेंगे कलश में शुद्र जल भराएं इसके अंदर चावल कमकू और हल्दी चड़ाएंगे आम के पत्ते रखेंगे इसके बाद हम कलश पर नारियल रखेंगे अब पहले हम कलश की पूजा करेंगे कलश पर स्वास्तिक बनाते हैं हमारे यहां पर जब इस्थापना की जा रही है हमारे घर के पास में मंदिर है वहाँ पर भी इस्थापना हो रही है तो वहाँ पर जो ढोल बज रहे हैं उसके आवाज भी आपको सुनाई दे रही होगी जुद्र कलश की भी पूजा करेंगे पूलर पन करेंगे कलश पर खलावा लच्छा बांधेंगे गनेश जी के सीधे हाथ तरफ कलश की स्थापना की जाती है और गनेश जी के जो उल्टे हाथ तरफ है उस तरफ दीपक प्रज्वलित किया जाता है कलश की स्थापना के बाद यह भी गनेश जी का ही रूप है सिखा और सुपारी रख कर हम पूजा करते हैं उनकी स्थापना करेंगे कलश के आगे ही रख कर फिर पूजा करेंगे सुपारी की पूजा करके इसके पाद हम दीपक की पूजा करेंगे दीपक की पूजा कर पुषपरबन करेंगे अब हम श्री गनेश जी की पूजा करेंगे जै श्री गनेश जै श्री गनेशा ओम गंगन पतिये नमो नमा हो श्री गनेश जी को जल से इसनान कराकर तिलक करेंगे बस्त्र अर्पन करेंगे गले में श्री गनेश जी को जन्यवर पन करेंगे ओम गंगन पतिये नमो नमा हो ओम गंगन पतिये नमो नमा हो ओम गंग, गणश्री को दुर्वार अरपन करेंगे, पुष्पहार अरपन करेंगे, गणश्री को श्रीफल अरपन करेंगे, बगवान जी को श्रीफल अरपन करने के बाद, पान के उपर, पान के पत्ते के उपर पंची मेगा, अरपन करेंगे, श्री गणश्री को लड़ू कभोग लगाएंगे, श्री गणश्री को फलो का भोग लगाएंगे, फल अरपन करेंगे, सभी पर जल छोड़ेंगे, धूप प्रजवलिद करेंगे, इस तरीके से हमारे यहाँ पर श्री गणश्री की इस्थापना की जाती है, देखे, इस तरीके से हमारे यहाँ पर श्री गणश्री की प्रतिवर्श आनुसाद इस्थापना की जाती है, यह देखे हमारे श्री गणश्री कितने सुन्दर लग रहे हैं, हम सब परिवार मिलकर इसी तरीके से पूजा करते हैं, इस्थापना करते हैं अब हम शिगनेश जी की आरती करेंगे जिस दिपक से आरती करेंगे उसके भी हम पूजा करेंगे उसके बाद आरती शुरू करते हैं जै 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 रेष जै रेष बेवा, माता जाटी पारवती कितावार। कुछ में रसानी सेता ह्योग किदो विए इंसके भीरोग कही मोट हो लोग होुग जंचे घंचे समने पहरे और शांदूर देने ये धोग पनितने सेने कुछछवस्रय गिलन सैंसे घंकिखेशवände माता जाकी पारवती की सामा आदीवा अंधन को आप तुपरियन को का आया बांधन को पुत तुपरियन को माया सूरिशा मुझर आय सक्रिकी जिसेवा जैगनेश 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 जेवा माता ज़की पाई रखी पिता महारेवा देजी बाई रखों संभुचिके मारी काम रखों क्यों जरो जर्गर देहारी करकाम किसी करो जैगाने शुरेवा जैगाने शुरेवा माता ज़की पाई रखी काम रखों संभुचिके माराजी की दे अब कुछ से आज़ि करेंगे प्तलिफ। श्राय मंगला इस्तनो हरी सर्वांगल मंगल येशी सर्वार्थ साधी के शरणी प्रम्भिके गौुरी नारायनी नमोस्तु दे नारायनी नमोस्तु दे बक्रतुंडल महाप्राय सूर्य कोटी समाप्रग्रम नेर्विध्नम पुरूर देवो सर्वकायशु सर्वदा गुरूर प्रम्हा गुरूर विष्णू गुरूर देवो महेश्वरा गुरूर साश्रात्परम ब्रम्हा तस्मेश्री गुरु वेनम्हा तोमेव माता चपिता तोमेव तोमेव वंधुछ शक्षातूं तोमेव विध्या घुणम तोमेव सर्वं मादेव देव त्राहिमाम त्राहिमाम श्रे गनपती वजानन महराज जे कीजे अब सब लोग आरती लेलो आप सभी आरती ले लीजिए श्री गंपदी गजानन महाराज इसी तरह निर्विक्न घर पर विराजे दस दिन तक हमें सेवा का मुखा दिया है हे प्रभू आप ऐसे ही हमारे घर में विराजे साधी परेशानिया दूर हो घर में सुख शान्ती खुशियां अपार लेकर आप पदारे और हम बहुत ही अच्छे से आपकी दस दिन सेवा पूजा कर पाएं ऐसे हे प्रभू अपनी हम पर दया द्रश्टी बनाए रखना घर मेरे पाएं द्रश्टी एप अड़ो स्वाफ थाच्छा जैप पर द्रश्टी को खो दॉद। जै श्री गनेशा आप सभी ने भी गनेश जी की स्थापना की होगी हमारे श्री गनेश जी आपको कैसे लगे हमने भी भगवान जी की स्थापना की है आप सभी लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन सिस्क्राइब करना भूल जाते हैं तो नीचे जो लाल कलर का बटन दिया है उससे चैनल को सिस्क्राइब जरूर करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भोलें जै श्री गनेशा है जै माता